आम खाने के तुरंत बाद न खाएं ये चीज़ें, शरीर में जहर की तरह करता है काम, बढ़ सकती है परेशानियां। यानी आम के शौकीन लोगों को गर्मियों का बड़ी ही बेसब्री से इंतज़ार रहता है, लेकिन क्या आप आम खाते हैं तो उस वक्त आपको कुछ ज़रूरी बातों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी होता है। Friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ आम खाने के तुरंत बाद किन किन चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए। और फ्रेंड्स, आम को अगर आप अत्यधिक मात्रा में खाते हैं तो इसके क्या साइड इफ़ेक्ट, क्या नुकसान आपको हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरी फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक Unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी videos मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। मीठे रसीले आमों के शौकीन लोगों को गर्मियों का बड़ी ही बेसब्री से इंतज़ार रहता है, क्योंकि गर्मी ही वह सीज़न है जिसमें फलों का राजा कहा जाने वाला आम कई वैरायटी में मिलता है। यह एक ऐसा फल है जो हर किसी को पसंद होता है। यह सिर्फ अपने स्वाद ही नहीं बल्कि अपने गुणों के लिए भी जाना जाता है। लेकिन इसे खाते समय कुछ बातों का खास ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। गर्मियों में पाए जाने वाले स्वादिष्ट फलों में शामिल आम कई पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें vitamin C, vitamin A, folate, potassium और कई अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं जो सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माने जाते हैं। हालांकि कुछ चीज़ों के साथ आम का कॉम्बिनेशन शरीर के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो चलिए आइए फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं आम खाते समय कुछ बातों का ध्यान हमें ज़रूर रखना चाहिए। आम खाना तो वैसे ही तो हर किसी को पसंद होता है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो मैंगो के इतने शौकीन होते हैं कि वह पराठा, दही, सब्जी, दाल, हर तरह की किसी के साथ भी आम खाना पसंद करते हैं, लेकिन आ, सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। ऐसे में आम खाने के तुरंत बाद कुछ चीज़ों को खाने से बचना चाहिए, नहीं तो सेहत को गंभीर नुकसान हो सकते हैं। फ्रेंड्स, आम खाने के तुरंत बाद न करें इन चीज़ों का सेवन। नंबर वन, दही के साथ न खाएं आम। गर्मियों के दिनों में दही खाना सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, लेकिन आम के साथ इसका सेवन करने से सेहत को नुकसान पहुंच सकता है। दरअसल आम की तासीर गर्म होती है और दही की तासीर ठंडी होती है, इसलिए दोनों का कॉम्बिनेशन शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर टू, आइसक्रीम और आम। कई लोग आइसक्रीम के साथ भी आम का सेवन कर लेते हैं, लेकिन ऐसा करना आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन पाचन संबंधित परेशानी पैदा कर सकता है।
नंबर थ्री, खट्टे फलों के साथ न खाएं आम। खट्टे फलों के साथ आम का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि इन्हें साथ में खाने से शरीर का पीएच लेवल असंतुलित हो जाता है, साथ ही पेट से जुड़ी परेशानियां भी हो सकती हैं। Number four, soda drinks. Soda drink के साथ आम का सेवन करने से परहेज करना चाहिए। इन दोनों का कॉम्बिनेशन ब्लड शुगर तेज़ी से बढ़ाने का काम कर सकता है। नंबर फाइव, मसालेदार खाने के साथ न खाएं आम। नमक, लाल मिर्च और मसाले वाले फूड के साथ भूल कर भी आम का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने पर पाचन से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं, साथ ही पेट में जलन भी हो सकती है। नंबर सिक्स, करेले के साथ न खाएं आम। कई लोगों को करेले की सब्जी के साथ आम खाना बहुत ही पसंद होता है, लेकिन ऐसा करना आपकी सेहत के लिए ख़तरनाक हो सकता है। दरअसल आप करेले के साथ आम खाते हैं तो आपको उल्टी, जी मिचलाना, सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्याएं हो सकती हैं। फ्रेंड्स, चलिए ये अब बात कर लेते हैं आम को अत्यधिक मात्रा में खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। अगर आप आम को अत्यधिक मात्रा में खाते हैं तो इससे आपके पेट की समस्याएं हो सकती हैं, जैसे गैस, अपच, पेट दर्द। अगर आप आम को अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो इससे आपका वज़न भी बढ़ सकता है। आम में ज़्यादा मात्रा में कैलोरी होती है, जो ज़्यादा खाने से आपके वज़न में वृद्धि कर सकता है। आम का अधिक सेवन करने से पाचन संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। मुख्य रूप से उनमें उच्च फाइबर पाया जाता है। अत्यधिक फाइबर का सेवन करने से पेट में सूजन, गैस, पेट में ऐंठन और दस्त के मामले बढ़ जाते हैं। अगर आप आम को एक सही मात्रा में खाते हैं तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, अदरवाइज़ ये आपके लिए नुकसान भी पहुंचा सकता है। I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.